मैं शिवकांद गोदम आप सभी का स्वागत करता हूँ आपने लोगिन किया है बोल्सकाई अक्सर लेट खाने से, लेट उठने से, एनमित खानपान और अन्यकार्ण से पेट में दर्द हो जाता है और पेट में गड़बडियां हो जाती है पेट में अक्सर दर्द, जी मचलाना, उल्टी और दस्त जैसी समझाएं हो जाती हैं जो हमें बहुत परिशान करती हैं ऐसे में लोग कई ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जिनसे वो दिक्कतें दूर हो जाती हैं लेकिन लोगों को लगता है कि ये चीज़ें उनको फाइदा पहुँचाएंगी चलिए आज बताते हैं आपको वो पांच चीज़ें जो आप अकसर खाते हैं जब भी आपका पेट गड़बड हो ऐसे समय में क्या खाएं क्या ना खाएं ये बहुत बड़ा सवाल है जानकारी के अभाव में कभी कभी हम ऐसा कुछ खाते हैं जिससे हमारे पेट की समस्या सुधरने की बजाए और बिगड़ जाती है अगर पेट समंदी समस्या होने पर आप भी ऐसा कुछ खा रहे हैं तो ये आपके लिए फाइदे मन्द होगा ऐसे समय में हम आपको उन पांच चीजों के बारे में बता रहे हैं जिनसे आपको दूरी बनाए रखनी है पेट की खराबी होने के कारण सबसे पहले आप डेरी प्रोड़क्स जैसे दूद्ध और गी से दूर रहें जैसे ही कहा जाता है कि दुनिया भर में जादतर लोग डेरी प्रोड़क्स के पाए जाने वाले लेक्टोस से परिशान है मतलब यह है कि डेरी प्रोड़क्स को पचा पाने में लोगों को जरूरी एंजाइम की कमी होती है इसलिए पेट खराब होने पर इन हाद्य पदारतों से दूरी बनाए रखनी चाहिए सोड़ा जादा तर लोग पेट खराब होने के बाद सोड़ा को उसकी उत्तेजक्ता के कारण बहुत जादा महत्तु देते हैं जबकि इसमें पाए जाने वाला केमीकल पेट को और नुकसान पहुचा सकता है अगर आप इसे ज़दा तवज़ो दे रहे हैं तो आपका पेट खराब है तो आपके लिए और भी समस्चाएं हो सकती है मिर्च और मसाले हो सकता है आपके लिए फाइदे मन्द हो लेकिन इन्हें पेट ठीक नहीं होने पर नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये आमतोर पर तेल में फ्राइ करके ही खाया जाता है जब घर में सबजी या अन्य चीज़े बनाई जाती है तो उसमें मसालों के साथ साथ तेल भी होता है जो आपको नुकसान पहुचा सकता है फैटी फूड जैसे मास, क्रीम और बटर जैसे खाद्य पदार्थों में फैट की मातरा बहुत ज़ादा होती है इसलिए पेट खराब होने पर इनके सेवन से बचना चाहिए ऐसे समय में ये आपके स्वास्थे पर बुरा आसर डाल सकती है इसलिए फैटी फूड को ना खाएं तो बहतर है सबसे बुरी चीज़ ऐलकोहल खराब खाद्य पदार्थों के लिस्ट में ऐलकोहल भी है ये ऐसे डिटी को बढ़ावा देता है एलकोहल में पाया जाने वाला केमिकल शरीव में मेटाबोलिजम के लिए बहुत ही खराब होता है ये पेट की परत के लिए खराब माना जाता है इसलिए जब पेट खराब हो तो एलकोहल का सेवन बिलकुल भी ना करें ये वो पांच पदार्थ हमने आपको बताए हैं जो अकसर पेट खराब होने पर लोग खाते हैं और बिमारी भड़ाते हैं बोल्सकाई में फिलहाल इतना ही